ये मूवी ऐसे लोगों के बारे में है जिनके पास सूपर पावर थी लेकिन ये अपने पावर के इस्तेमाल लोगों की मदद के लिए नहीं बड़कि अपने फैदे के लिए किया करते थे एक दिन उन सबी को आर्मी के दोरा अरेष्ट कर लिए गया था और कई सालों के लिए जेट की सजा हो गई थी लेकिन इमेंडा नामकी एक इंटेलीजेन्ट आपिसर जो की अमेरिकन गवर्मेंट के लिए काम घिया करते थी उसने उन सबी को एक आफर दिया और कहा कि अगर तुम सब मेरा कहना मानोगे तो तुम्हारी सजा 10 सां तक की माप कर दी जाएगी उन में से कुछ लोग को मना कर देते हैं लिकिन ज्यादा तरो लोग मान जाते हैं लेकिन माना करने वारे लोगों एक पास कोई ज्याइस नहीं होती इसलिए मेंड़ा उन्हें mentally torture करके अपने टीम में सामिल कर लेती है वो दस लोगों का टीम बनाती है और टीम का नाम रखती है टाक्स पोस इस टीम में सामिल थे Rick Flag जो की एक military officer था Harley Queen जो की एक मानुवाइग्यानिक थे Captain O-Rank जो अपने O-Rank को एक मातर हथियार को तरह यूज़ करता था 70 जिसके निसाने कोई भी बचने ही सकता था Wizzle नाम का एक आजीप सा जानुवर T.D.K. नाम का एक बच्चा जिसके पास सूपर पावर थे कि वो अपने बाड़िंगी किसी भी पार्ट को लगळग कर सकता था Black Guard और Javeline Thro जो अपने दूसमिनों के एक भाले का सायता से मारते थे क्योंकि इतने खतरनाक किमिनल को खुला छोड़ना कापी रिस्की था इसलिए मेंडा ना उन सर्भी के सीर के अंदर एक बम फिट कर दिया था ताकि कोई भी भावने कोसिस करे या मिशन को छोड़ के जाए तो मेंडा उसे अस्तानी से मार सके इमेंडा उनको मेंशन के बारें बताती है और कहती है कि कार्टो मॉन्टिस नाम के एक आइसलेंट पर हरेला फैमली पिछले कई सालों से राज किया करती है लेकिन पिछले हफते ही सिल्वी अलोना नाम के एक आदमी ने वहां की मिलिटरी और अपने चलबाजों के साहता से उस आइसलेंट पर कपज़ा कर लिया है और पूरी हरेला फैमिली को बीच सड़क पर फासी पर लटका दिया है वो कहती है पुराने सासन से हमें कोई भी प्राब्लम नहीं था लेकिन सिल्वी अलोना अमेरिका से नंफरत करता है और वो हमें दबाने के लिए किसी भी हत्त जा सकता है तो मैं उस आइसलेंट के एक सीक्रेट लेब को डिश्ट्रॉय करना है जहां परो लोग एक एलियन पर एक्सपेरिमेंट करके एडवांस विपेन बना रहे है टाक्स पॉसक अपने मिशन के लिए निकल जाते है आइसलेंट के पास पहुँचकर वो सभी समुन के अंदर शलांग लगा जते है लेकिन किस्यों को पता नहीं खाकी विजन तेर नहीं सकता था वो डूपने लगता है जब उसे समुन से बाहर निकला जाता है तो मिशन से पहले उसकी मौत बजाती है वो सभी अपने विपेन को लोड़ करते हैं पर वहाँ पर पता चलता है कि बलेक गाड दुसमेनों का खबरी था इसका मतलब उसने सभी को ढोखा दिया है जिसलिए वहाँ पर पहले से ही बहुत सारे सोलजर उनका इंतजार कर रहे होते हैं बलेक गाड उन सोलजर से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं नहीं तुम्हें इस मिशन की टिटिल्स दी है लेकिन सोजर उसी को ही सबसे पहले मार देते हैं इमिन्डा उन्हें कहते हैं कि हम अपने मिशन को रोक नहीं सकते तुम्हें आगे बढ़ना होगा ठीट की अपने पावर का इस्तिमाल करता है जो कि उनके किसी भी काम नहीं आता और एक एक करगे सबी मिंबर मारे जाते हैं सिमेंट उन सबी को मरते देख डर जाता है और वहां से भागने लगता है एमिंडा उससे कहती है कि अगर तुम मिशन को छुर की भागी तो मैं तुम्हें मार दंगी लेकिन वह इस बात को नहीं सुनता इसलिए एमिंडा उसके सिर्फ लगी बम को एक्टिवीट फर्द देती है जिसके बलाश से वह एक ददनाग मौत मारा जाता है जेविलिन मरते वक्त अपने भाले को हरली क्वीन को दे देती है और अब उनके टीम में सिर्फ हरली क्वीन और रिक लैगी जिन्दा बचे थे लेकिन यहां पर एमिंडा का मिशन खेल नहीं हुआ था बलकि उसने बैक अप के लिए एक और टीम बना रखा था जो उस आइसलेंड के दूसरे किनारे से इंटर करते हैं इस दूसरे टीम में टोटल पांच लोग सामिल थे बलड़िस्पोर्ट, पीसमेकर, उनका डाटमेन, रेट कैचर और एक इंसान जिसकी आदि बोलिस सार की थी बलड़िस्पोर्ट काफी अच्छा इंसान था, वो तो इस मिशन का हिस्सा भी नहीं बनना चाता था लेकिन इमेंडा ने उसकी बेटी को जेल में डालने की धंकीती थी इसलिए यहां पर आना बड़ा था वो सब थोड़ी देर के लिए अराम करते हैं लेकिन सार को हुख लगती है इसलिए वो उस लड़की को खाने की पोसिस करता है सबी टीम के लोग उसे रोकते हैं और उसे मारने ही वाले थे लेकिन किंग सार को आदा करता है कि वो अपनी टीम के किसी भी मेमर को नहीं खाएगा इमेंडा उन्हें बताते हैं कि रिक फ्लेक को दोस्वनों ने पपर लिया है उसका जिंदा रहना मिशन के लिए बहुत ज़रोगी है इसलिए तुम्हें उसे बचाना होगा वो दोस्वनों के कैमें जाते हैं और सार्क सभी को खाने लगता है पीसमेकर और ब्लाड स्वार तो एक दूसरे से लोगों की मारने की कमपटिसन ही करने लगते हैं लेकिन थोड़ी दिर बाद वहाँ पर पता ज़ता है कि वो लोग जिन लोगों को मार रहे हैं वो उनके दुस्मन नहीं बलकी होतो रिक फ्लेक की मदद कर रहे थे एक लर्की अपने दोस्तों की मौज से कापी गुसा थी लेकिन रिक उसे सांद कर लेता है दूसरी तरफ लैब के अंदर थिंकर नाम का एक साइंटिस्ट सिल्विय लोना को इस्टारफिस एलियें के बारें बताता है जिसके सर्जी से निकलने वाले छोटे छोटे इस्टारफिस व्यूमन के ब्रेन को कंट्रोल कर सकते हैं हरली क्विन को उन लोगों ने बंदी बना लिया था उसे नए कपड़े दिये जाते हैं और उसे सजाकर सिल्वी अलोना के सामने पेस किया जाता है ऐसा इसलिए किया जा रहा था क्योंकि हरली कुइन भी अमेरिका से नभ़त करती थी सिल्वी अलोना हरली से कहता है कि वो उसे साधी करना चाहता है और अब जो वेपन हमारे पास है हम उसे फूरी अमेरिका पर राज करेंगे हरली को उसकी बातों से कोई फर्व नहीं पड़ता पर जब वो कहता है कि इस जंग में औरते बुड़े बच्चे सभी मारे जाएंगे तो हरली उसे सूट कर देती है क्योंकि हरली इनोसेंट लोगों की जान नहीं लेती गन की अवास उनकर मिलिटरी बहा आ जाती है और हरली कीन को फिल से अरेश्ट कर लेती है दूसरी तरफ टाक्स पोस आगे बढ़ रहते हैं इस मेकर डाट मैन से थोड़ी दोड़ी बनाने को कहता है क्योंकि बार-बार उसकी बॉड़ी पर कलरफोल डाट आ जाते थे जो की बहुत ही खतरनाक थे डाट मैन उन्हें बताता है कि उसकी मदर ने उन सभी को सुपर हीरो बनाने के लिए उनके उपर एक्सपरिमेंट किया था लेकिन उसके अंदर तो ये वाइरस सुपर पावर बन गया लेकिन इसकी वज़े सो इसके भायों की जान चली गई इसके आगे के वीडियो का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बाक्स में है वहाँ से आप देख सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलें थैंक्स